सत नाम वाहिरो साहिब जी सलोक महला तिज्जा सत गुर की सेवा सफल है जे को करे चित लाए मानचिन्देया फड़ पावना हो मैं विच्चों जाए सत गुर की सेवा सफल है जे को करे चित लाए मानचिन्देया फड़ पावना हो मैं विच्चों जाए बंदन तोड़े मुक्त होए सचे रहे समाए इस जग में नाम अलब है गुर्मक वसाय मान आए नानक जो गुर से वें अपना हो तिन भले हा रह जाओ महला ती जा मानवक मन अजित है दुझें लगे जाए तिसनों सुख सुपने नहीं दुखे दुख विहाए कार कार पाड़ पाड़ पंड़त ठके सिद्ध समाद लगाए इह मन वसनाय आवई ठके कर्म कमाए पेख तारी पेख कर ठके आठ सड़ तिर्थ नाए मन की सार न जाननी हमें परम पुलाए गुर पर सादी पौपया वड़ पाग वस्या मन आए पैपयें मन वस हुआ हमें सब्द जलाए सचरते से निर्मले जोती जोत मिलाए सतगुर मिले नाउं पाया नानक सुख समाए पावडी एह पूपतराने रंग दिन चार सुहावणा ये माया रंग कुसुंब किन में ले जावणा चल दिया नाल नाचले सिर पाप ले जावणा जा पकड चलाया काल ता खराड रावणा ओ विला हात नायावै फिर पचतावणा ये पूपतराने रंग दिन चार सुहावणा ये माया रंग कुसुंब किन में ले जावणा चल दिया नाल नाचले सिर पाप ले जावणा जा पकड चलाया काल ता खराड रावणा ओ हो विला हात नायावै फिर पचतावणा वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते एहन आजदे पवितर होकम नामे जो सहफ स्री गुरू अमरदाह जीती जे पाथ्षा जीदे स्लोक वेच उचार्ण किते हो एहन जो स्री दर्वार साव अमर साथ तो आई हन गुरू साब जी फरमान का रेने जे कोई मनुख चेत लगाके सेवा करे ता सत्गुरू दी दसी सेवा जरूर फाल लांदी है मान इच्छे आफाल मिल दै अहंका आर्मान विच्चो दूर उन दै गुरू दी दसी कार कमाया दे बंदना न तोड़ दी है बंदना दो खलासी हो जन दी है ते सच्चे हरी विच्च मनुख सुमाया रेन दै इस संसार विच्च हरी दा नाम दुरलब है सत्गुरू दे सानुख मनुख दे मान विच्च आके वस्ता है ये नानक आख मैं सदके हां उना तो जो अपने सत्गुरू दी दसी कार कर देयन मन मुख दा मन उस्ते कबू तो बार है क्योंकि ओ माया विच्च जाके लगा हुए है सिटा ये निकलदा है कि उसनो सुपने विच्च भी सुख नहीं मिलदा उसी उमर सदा दुख विच ही गुजर दी है नेका पंड़त लोक पढ़ पढ़ के ते सिट समादिया लाला के ठक गए हन कई करम करके ठक गए हन पढ़न नाल ते समादिया नाल ए मान का भू विच्च नहीं होँदा पेक करन वाले मनुख पाव सादु लोक कई पेक करके अठार तीर्था ते नाना के ठक गए हन हमे ते परंबिच्य पुल्ली होयानू मन दी सार नहीं आई वड़े पागनाल सत्गुरुदी किर्पा राही पाव उपजदा है ते मन विच आके वस्ता है हे हरी हरीदा पाव उपजियां ही ते हमे सत्गुरुदे शब्दनाल साड के ही मन वस विच आउंदै जो मनुख जोती सुरू प्रभु विच अपनी विर्ती मिला के सच्चे विच रंगे गए हन ओ निर्मल हो गए हन पर हे नानक सत्गुरुदे मिल्यां ही नाम मिल्दा है ते सुख विच समाई हुंदी है राजियां ते राणेयां दे ए रांगल चार दिना पाव थोड़े चिर लई सोब निक हुंदें माया दा एहे रांग कुसुंबे दा रांग है पाव कुसुंबे वांग शिन पंगर है शिन मातर विच लई जाएगा संसार तो तुर्ण विड़े माया नाल नहीं जादी परिस्ते कार्ण कीते पाप अपने सिर्थे लई जाई दे हन जदों जम काल ने फड़के अगे ला लिया ता जीव डाड़ा पैपी पी धुंदा है मनुख जनम वड़ा वो समा फिर मिलदा नहीं इस वास्ते पच्टांदा है वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते जिस हिरा तोर्ष्षार नवार उन के वाहिए खंदा जैफ्र लूजी के का राद। अंध मिलदा अपन्र। ध्रशपार। этому करुंदी की थो खूँते उनais ौप्री समा Este true Guru is fruitful and rewarding if one performs it with his mind focused on it the fruits of the minds desires are obtained and egotism departs from within His bonds are broken and he is liberated. He remains absorbed in the true Lord. It is so difficult to obtain the Naam in this world. It comes to dwell in the mind of the Gurmukh. O Nanak, I am a sacrifice to one who serves his true Guru. 3. The mind of the self-willed Manmukh is so very stubborn. It is stuck in the love of duality. He does not find peace even in dreams. He passes his life in misery and suffering. The Pandits have grown weary of going door to door, reading and reciting their scriptures. The Siddhas have gone into their trances of Samadhi. This mind cannot be controlled. They are tired of performing religious rituals. 4. The impersonators have grown weary of wearing false costumes and bathing at the sixty-eight sacred shrines. They do not know the state of their own minds. 5. They are deluded by doubt and egotism. By Guru's grace, the fear of God is obtained. By great good fortune, the Lord comes to abide in the mind. 5. When the fear of God comes, the mind is restrained, and through the word of the Shabbat the ego is burnt away. 6. Those who are imbued with truth are immaculate. Their light merges in the light. Meeting the true Guru, one obtains the name, O Nanak. He is absorbed in peace. 6. The players of kings and emperors are pleasing, but they last for only a few days. 7. These players of Maya are like the color of the sunflower, which wears off in a moment. 7. They do not go with him when he departs. Instead, he carries the load of sins upon his head. 8. When death seizes him and marches him away, then he looks absolutely hideous. 9. That lost opportunity will not come into his hands again, and in the end he regrets and repents. 9. Vahegur Ji Ka Khalsa, Vahegur Ji Ka Khalsa, Vahegur Ji Ki Fateh.